हेलो एब्रिवन नमस्कार दोस्तों स्वाहत है अब सभी का मेरा और आपका अपने यूट्यूप चैनल राज है टेक्नोलिजियो टिक्स में और आज हम इस वीडियो में जानने वहला है कि आप वाटसप का दिलीट हुआ मेसेज को कैसे पर सकते हैं बड़ी आसानी से तो जानने के लिए वीडियो को बिना स्क्रिप के लास्टेक दिखिए तो बिना टाइम बिस किए वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों हम सब सब पहले चलता है अपने वाटसब पर यहां से आपको लाइब दिखा देते हैं कि कैसे यह काम करता है जैसे मैंने यहां पर यह मेसेज सेंड किया तो आप देख सकते हैं यहां पर यह मेसेज आ चुका है तो आप देखिए जैसे यहां पर मेसेज आ चुक को देखने का यहां पर मेसेज अल्रीड हो चुका है तो आप यहां से देख सकता है कि आप कैसे मेसेज डिलीट हो अपर सकता है इसके लिए आपको सेंपल सा एप प्लेस्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा उस एप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपक यहां पर करते हैं यहां पर करने के बाद यहां पर क्लिक करिए और यहां पर कुछ यह अप्शन मारंग रहा है जैसे कि आप यहां पर नोटेस आप यहां पर कर दिजिये आप तो आप जैसे यहां पर बेक होते है तो आपको सिंपली यहां पर वट्सब में क्लिक करना है और यहां पर आप तो आप यहां से आप देखिए आप जो भी मेसेज आप यहां से करेंगे आपको यह वहां पर सोगा जैसे मैंने यहां का मेसेज किया है और यहां पर देखिए यहां पर आ चुका है लेकिन आप जैसे ही इस मेसेज को यहां से डिलीट करते हैं तो यहां पर आपको कोई भी औ और दूसरा option नहीं मिलता है देखने के लिए तो जैसे आप गये तो यहां पर delete हो चुका है लेकिन आप इस app के इस्तेमाल करके आप जान सकते हैं जैसे मैंने यह भेजा है है हाई का मेसेज यहां पर आप एनी टाइम एनीवे आप इस एप को इंस्टल करने के बाद जो भी मैसेज आपको delete भी कर देगा तो आप यहां से जान सकते हैं कि कौन कौन सा मेसेज भेजा था आपको किसे से पूछने का जरूत नहीं पड़ेगा कि वह डिलीट हुआ मेसेज आपको आगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई दोस्तों